Good morning student, welcome to class 3rd, this is your EBS lecture. Today we will discuss question answer of lesson 13, the dresses we wear. Very first question is, why do people wear different dresses in different part of India? की, India के लोग अलग-अलग dresses अलग-अलग पार्ट में क्यों पहनते हैं? answer is, people wear different dresses in different part of India. की, लोग अलग-अलग तर है की dresses, इंडिया में अलग-अलग पार्ट में इसले पहनते हैं, because of climate, एक तो हमारा जो मोसम में उस पर निर्भर है, land form की हम कौन से स्थान पर रहते हैं, religions हम किस धरम के, and social and cultural difference की हमारे समाजिक और संस्कृतिक difference के कारण हम अलग-अलग तर है के, dresses वियर करते हैं, question second, what are the main dresses worn by women in India? की, इंडिया के अंदर महिलाओं के द्वारा पहने जालने वाली dresses कौन-कौन से है? The answer is, the main dresses worn by women in India are sarees, घागरा कुर्ता with ओडनी, सिल्वार कमीज with दुपट्टा, गागरा चोली and लहेंगा चोली with ओडनी, की, इंडिया महिलाओं जो हैं, वो कौन-कौन से dresses पहनती हैं, सारी गागरा कुर्ता, ओडनी के साथ, सिल्वार कमीज, दुपट्टे के साथ, गागरा चोली और लहेंगा चोली, किसके साथ? ओडनी के साथ, नेक्स्ट कोशन इस, इंडिया में मैंस के द्वारा कौन से dress पहने जाती है? इंडिया में पुर्शों के द्वारा पहने जाने वाली dress कौन-कौन से हैं? शर्ट पैंट, दोती कुर्ता, कुर्ता पैजामा, एंड कुर्ता लोंगी, थैंक यू ग्लास, हैव अनाइस जेए!